Hey guys, welcome to muskaan's kitchen. आज मैं बनाने जा रही हूँ एकदम मार्केट स्टाइल के वेज कबाब। तो फिर देर किस बात की, चलिए स्टार्ट करते हैं। बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही फ्लेवरफुल कबाब बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लगभग एक कटोरी चने दाल भिगो के रख दी थी। चने दाल को मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था, फिर उसको भिगो दिया था लगभग आधे घंटे के लिए। उसके बाद एक पैन में मैंने पानी लिया है, उसमें मैंने एक बोल न्यूट्रेला डाला है। न्यूट्रेला को हमें अच्छे से बॉईल करना है लगभग 10 मिनट तक। बॉईल करने से क्या होगा, न्यूट्रेला जो है ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी, इसे अलग से हमें भिगोने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ देखिए, यहाँ न्यूट्रेला को मैंने लगभग 10 से 15 मिनट तक कुक किया है और ये देखिए कितने ज़्यादा सॉफ्ट हो गए हैं ये। इसको फॉक से ऐसे तोड़ के आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। इससे क्या होगा, जो हमारे कबाब बनेंगे ना बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे, बिल्कुल उसमें जनरली जैसे हम लोग घर में कबाब बनाते हैं तो बहुत ही हार्ड हो जाते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। तो फिर चलिए आगे की तैयारी करते हैं। इसमें मैंने लगभग दो प्याज लिए है, उसको बड़ा बड़ा चॉप कर लिया है, चार इलायची लिए है, दो लाल मिर्च, दो तेज़ पत्ता, थोड़ी सी लहसुन और थोड़ा सा अदरक। यहाँ मैंने कुकर गरम किया है, उसमें मैंने थोड़ा सा लगभग दो चम्मच घी डाला है, देसी घी। इससे क्या होगा, कबाब में जो है ना मॉइस्चर बना रहेगा। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पे भीगे हुए जो चने दाल रखी थी वो इसमें मैंने डाला है। उसके बाद ही मैंने इसमें न्यूट्रेला डाल दिया है, जो हमने बॉईल करके न्यूट्रेला रखा था। और ध्यान रखिएगा, न्यूट्रेला ड्रेन जब आप करना तो उसका पानी बिल्कुल भी मत निचोड़ना, उसमें उसका पूरा पानी न्यूट्रेला का होना चाहिए। और उसके बाद मैंने यहाँ पे लहसुन, अदरक, तेज़पत्ता और प्याज जितनी भी चीज़ें चॉप करके मैंने रखी थी वो सब इसमें तुरंत डाल देंगे। लाल मिर्च, छोटी इलायची सब डाल के उसको अच्छे से मिक्स करना है। सब कुछ घी में अच्छे से मिक्स हो जाए, जिससे कि सौंधा सौंधा सा फ्लेवर आ जाए। उसके बाद थोड़े मसाले ऐड करेंगे। मसालों में मैंने यहाँ पे ऐड किया है दो चम्मच जीरा पाउडर, लगभग एक से डेढ़ चम्मच नमक, और हल्दी के बिना तो कबाब अधूरे हैं तो एक चम्मच हल्दी और दो चम्मच गरम मसाला। गरम मसाले का रोल इसमें बहुत ज़्यादा होता है, गरम मसाला कबाब में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और साथ ही में मैंने इसमें लगभग एक कप पानी डाला है। पानी बहुत ज़रूरी है क्योंकि कुक होने के साथ में थोड़ा सा इसमें मॉइस्चर भी बना रहेगा। मैंने लगभग दो से तीन सीटियाँ इसमें लगाई थी। तो यहाँ देखिए, यहाँ प्रेशर कुकर एकदम ठंडा हो गया है और सीटियाँ भी निकल गई हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे मेरी जो चने दाल है ना एकदम अच्छे से कुक हो गई है। तो बस इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर बाई चांस इसमें थोड़ा ज़्यादा पानी हो जाता है तो थोड़ा सा आप इसको गैस को ऑन करके भी इसको अच्छे से इसका पानी सुखा सकते हैं। तो यहाँ देखिए, यहाँ मैंने जो एक्सेस वाटर था वो मैंने पहले ही सुखा दिया था। तो अब इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे हम इसे एक मिक्सर ग्राइंडर में, जिससे इसमें बहुत ही स्मूथ सा पेस्ट बनाना है। और ध्यान रखिएगा, पूरा मिक्सचर पहले आप ठंडा कर लीजिएगा, अदरवाइज़ अगर आप गर्म ही मिक्सी में ऐसे डाल के पीसेंगे तो एकदम से इसका ढक्कन अपने आप खुल सकता है और ये बहुत ही रिस्की है। तो बस यहाँ मिक्सचर रेडी है और मैंने इसको ट्रांसफ़र कर लिया। उसके बाद मैंने इसमें लगभग दो से तीन एकदम बारीक चॉप करके प्याज डाला है, थोड़ी सी धनिया डाली है, हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें लगभग दो से तीन बोल ब्रेड क्रम्स डाले हैं, साथ में कलर के लिए देंगी मिर्च डाली है, थोड़ा सा नमक ऐड किया है। और फिर इसमें मैंने ये पनीर जो है ना, पनीर ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें, अदरवाइज़ आप पनीर स्किप भी कर सकते हैं। मुझे कबाब में पनीर की जो टेस्ट आता है ना वो बहुत ही ज़्यादा पसंद है, इससे कबाब बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनते हैं, इसीलिए मैंने इसमें पनीर का यूज़ किया है। और फिर इन सबको अच्छे से मिक्स करना है और लास्ट में कबाब को बहुत अच्छी खुशबू और फ्लेवर देने के लिए मैंने लगभग एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पे केवड़ा वाटर डाला है। कबाब में केवड़ा वाटर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आपको एकदम लखनवी कबाब वाला फ्लेवर आएगा। तो बस इसको हमने एक साइड रख दिया है। साथ में चलिए हम बना लेते हैं कबाब के लिए एक अच्छी सी हरी चटनी, जिसमें मैंने धनिया, पुदीना, हरी मिर्च, लहसुन और थोड़ा सा टमाटर और डाल के इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। इसमें नमक और थोड़ा सा जीरा पाउडर भी आप ऐड कर देना, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो ये देखिए मेरी चटनी यहाँ पे रेडी है। अब इसमें मैंने थोड़ा सा लेमन जूस डाल दिया था, जिससे कि जो चटनी का कलर है ना वो एकदम ग्रीन बना रहेगा, जैसा अभी दिख रहा है बिल्कुल वैसे ही बनी रहेगी चटनी। तो ये देखिए मेरी चटनी एकदम रेडी है। तो चलिए अब कबाब के लिए हम इसकी छोटी छोटी पैटी बना लेते हैं। इसके लिए मैंने जो प्लेट है ना उसको ग्रीस कर लिया और अपने हाथ को भी ग्रीस कर लिया है, जिससे कि कबाब चिपके नहीं। और फिर इसकी ऐसी गोल गोल सी छोटी छोटी मैंने यहाँ पे पैटी रेडी कर ली है। पैटी रेडी करने से क्या होगा ना कि जब हम कबाब सेकेंगे तो हमें बार बार ऐसे गोल गोल इसको करना नहीं पड़ेगा। तो मैंने जितने कबाब मुझे बनाने थे उतनी पैटी मैंने यहाँ पे रेडी कर ली थी पहले से ही। फिर मैंने एक पैन गरम किया, उसमें थोड़ा सा ऑयल ग्रीस किया है। ध्यान रखिएगा यहाँ ज़्यादा ऑयल बिल्कुल मत यूज़ यूज़ करिएगा, अदरवाइज़ कबाब जो है ना बहुत ज़्यादा ऑयल के साथ में ऐसे मिक्स होने लग जाते हैं। मैं ये गलती कर चुकी हूँ, इसीलिए मैं आपको पहले ही बता दे रही हूँ। फिर बाद में आपको जैसा ज़रूरत लगे उसी के अकॉर्डिंग थोड़ा थोड़ा सा ऑयल आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए कबाब को ऐसे कितने ज़्यादा ये देखने में ही लग रहे हैं कि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, इसके अंदर मॉइस्चर बहुत अच्छा खासा है, जिससे ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा और मुंह में एकदम घुलने वाला टेस्ट इसमें आएगा। तो ये देखिए दोनों साइड से मैंने कबाब को सेक लिया है ऐसे फ्लिप करके एक से दो बार। तो ये मेरा फाइनल फ्लिप है। तो ये देखिए कितने अच्छे से अब ये फ्लिप हो जा रहे हैं। एक बार ये बाइंडिंग पकड़ लेता है ना तो बहुत ही आराम से ये फ्लिप हो जाता है। तो बस हमारे कबाब यहाँ पे रेडी हैं। इसको आप ग्रीन चटनी और अनियन के साथ सर्व करिए। साथ में आप पराठा बना लीजिए, बहुत ही ज़्यादा Yummy लगता है।
आप ये रेसिपी घर में ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये कैसी बनी थी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। Bye bye.